Hello good morning friends, मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने study channel learn easy with Harbir Singh में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें जेन्युइन मिलेंगी। तो साथियों, Morning news में मैं आज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं। सबसे पहले Dsssb रिजल्ट को लेके अपडेट है, इसके बाद केवीएस का एक अपडेट है और इसके बाद सरकारी जॉब का एक अपडेट है कि आने वाले कुछ टाइम के बाद आपको कुछ नई वैकेंसीज देखने को मिल सकती है। तो साथियों आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप सरकारी जॉब पाना चाहते हैं तो आपके लिए एक अच्छा अवसर आने वाला है। जी हां साथियों, आने वाले दो वर्षों के अंदर सवा दो लाख जॉब आने वाली हैं। लगभग सवा दो लाख नई जॉब आने वाली हैं रेलवे के अंदर। ये कल न्यूज़पेपर में मैंने पढ़ा था। तो आने वाले दो वर्षों में सवा दो लाख न्यू वैकेंसीज आने वाली हैं। तो आप पहले से ही अपनी प्रिपरेशन बना के रखें, ये नहीं कि जब वैकेंसी आए तभी आप प्रिपरेशन करें। तो ये सभी युवा साथियों के लिए एक अच्छा मौका है, बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली हैं। जो साथी कुछ नंबर से चूक गए थे तो वो अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करके दोबारा अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद साथियों केवीएस से जुड़ा हुआ एक अपडेट है, शायद आपको कल अपडेट मिल गया होगा। केवीएस ने कल कट ऑफ जारी कर दी है टीजीटी और पीजीटी की। इसके बाद पीआरटी की बात करें तो पीआरटी की जो कट ऑफ है वो भी बहुत जल्दी साइट पर आने वाली है, किसी भी दिन आपकी कट ऑफ आ सकती है। हालांकि कुछ दावे किए जा रहे थे कि पहले पीआरटी की कट ऑफ आएगी, सत्ताईस को आएगी, तो वो सारी चीजें फेक दिख रही हैं। जैसा कि आपको पता है कि हमारे यहाँ पे सारी चीजें पहले आपको जेन्युइन बताई जाती है, जो अच्छे सोर्सेज से हमें पता चलता है। तो साथियों इसके बाद बात करते हैं MCD PRT. तो MCD PRT का एक बड़ा अपडेट आ रहा है और कल हमें इस चीज का पता चला, तो ये जेन्युइन सोर्सेज से पता चला है। तो इसमें क्या है कि जो डिलीटेड क्वेश्चन है अभी, क्योंकि आपको पता है कि MCD PRT का जो रिजल्ट है बहुत बड़े लेवल पे है, सबसे ज्यादा वैकेंसीज हैं और सबसे ज्यादा कंट्रोवर्सी उसके ऊपर ही चल रही है, केस चल रहे हैं, बहुत सारी चीजें हो रही हैं। तो MCD PRT का जो अपडेट है वो क्या है कि कल <clears throat> जो सोर्सेज से पता चला है तो उसमें उन्होंने बताया है कि जो डिलीटेड क्वेश्चन है उन पे काम पूरा हो चुका है।
डिलीटेड क्वेश्चन पे काम पूरा हो चुका है और जो फाइनल कट ऑफ है वो बन के मैम के पास जल्दी ही पहुंचा दी जाएगी। जो Dsssb चेयरमैन मैम है उनके पास मतलब पहुंचा दी जाएगी। लगभग तीन महीने उन पे काम किया गया है। मुझे लगता है कि Dsssb अब की बार कोई भी स्टेप बड़ा सोच समझ के लेगा, क्योंकि आपको पता है कि जो रिपीटेड क्वेश्चन है उनको लेके भी काफी कंट्रोवर्सी हो सकती है। तो Dsssb ने काफी टाइम लगाया है, लेकिन उस पर मतलब पहले से ही वर्क कर रहा है काफी टाइम से, और उम्मीद ये है कि सारी चीजें अच्छी होंगी। Dsssb मतलब उस पर अच्छे से काम कर रहा होगा, क्योंकि आपको पता है कि रिपीटेड क्वेश्चन है, इनसे भी मतलब बहुत दिक्कतें हो सकती हैं Dsssb को, बच्चे केस भी कर सकते हैं इस चीज को लेके। तो Dsssb मुझे लग रहा है कि अच्छा काम करेगा इस चीज पे। और जैसा कि आपको पता है कि MCD PRT को लेके केसेस भी हुए हैं और मतलब काफी कंट्रोवर्सी हुई है एग्जाम को लेके। तो उम्मीद यही कि Dsssb इस पे अच्छे से काम करेगा और जल्दी ही जो फाइनल कट ऑफ है मैम के पास जाने वाली है और फाइनल कट ऑफ आपकी आ जाएगी। जो कट ऑफ आएगी, रिजल्ट है आपका जल्दी ही आ सकता है। तो साथियों ये थी Morning news. अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। जय हिंद, वंदे मातरम, take care, good bye.